आप में से जो भी बीपीएससी की तैयारी कर रहा है आज उसके लिए सुनहरा मौका है। बीपीएससी का महापैक आज केवल 1999 रुपीस में मिल रहा है। कूपन कोड अप्लाई कीजिएगा फ्लैश। हेलो दोस्तों, आप में से जो भी बीपीएससी की तैयारी कर रहा है आज उसके लिए सुनहरा मौका है। बीपीएससी का महापैक आज केवल 1999 रुपीस में मिल रहा है। कूपन कोड अप्लाई कीजिएगा फ्लैश। हेलो दोस्तों, आप में से जो भी बीपीएससी की तैयारी कर रहा है आज उसके लिए सुनहरा मौका है। बीपीएससी का महापैक आज केवल 1999 रुपीस में मिल रहा है। कूपन कोड अप्लाई कीजिएगा फ्लैश। हेलो दोस्तों, आप में से जो भी बीपीएससी की तैयारी कर रहा है आज उसके लिए सुनहरा मौका है। बीपीएससी का महापैक आज केवल 1999 रुपीस में मिल रहा है। कूपन कोड अप्लाई कीजिएगा। हेलो दोस्तों, आप में से जो भी बीपीएससी की तैयारी कर रहा है आज उसके लिए सुनहरा मौका है। बीपीएससी का महापैक आज केवल 1999 रुपीस में मिल रहा है। कूपन कोड अप्लाई कीजिएगा फ्लैश।
जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। जल्दी आ जाइए, देखिए काफ़ी लोग आ चुके हैं। अरीबा आफरीन जी वेलकम सलाम, अखिल रंजन जी गुड मॉर्निंग। मलेशिया स्टार्ट हो रहा है बिल्कुल। Dheeraj ji, Gaman Gupta ji, very very good morning to all of you. दोस्तों आज हम चलने वाले हैं मलेशिया के अंदर। कहाँ जाएंगे? मलेशिया के अंदर जाएंगे। आपने देखा होगा बहुत सारी हाईली एलिवेटेड इमारतें देखी होंगी मलेशिया की। मलेशिया कितना सुंदर है आप खुद जान सकते हैं। यहाँ पर आज हम बात करें, आप सुंदरता की बात नहीं करेंगे मलेशिया की, आज हम बात करेंगे मलेशिया के फिजिकल फीचर्स। मलेशिया कहाँ पड़ता है ज्योग्राफिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है दोस्तों। चलिए स्टार्ट करेंगे दोस्तों फटाफट जल्दी से। मोहम्मद कासिम जी वेलकम सलाम, अड्डा लवर जी बिल्कुल, प्रतिभा जी, नीरज जायसवाल जी, ठीक है दोस्तों। दोस्तों हमारे पास सुबह बैच का टाइम आपको सबको पता है, सुबह सात बजे से लेकर शाम को पांच बजे तक यूपीएससी का बैचेस होते हैं। शाम को पांच से लेकर रात को ग्यारह बजे तक स्टेट पीएससी के बैचेस होते हैं। इसमें से मेरा बैच सुबह दस बजे एनसीईआरटी वाला बैच होता है, जो यूपीएससी को डेडिकेटेड है, और शाम को पांच बजे जो बैच होता है वो स्टेट पीएससी का बैच होता है यहाँ पर। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, अभी हमारे पास जो बीपीएससी का महापैक धमाका चल रहा था, अभी ये दो दिन के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है। यहाँ पर दोस्तों अभी भी आप Y375 code के साथ आप परचेज कर सकते हैं, तो आपको पड़ेगा ये 1840 का पड़ेगा बीपीएससी का महापैक डबल Validity के साथ यहां पर आपको। बिल्कुल गुड मॉर्निंग रिधि जी, रेनू जी good morning, Krishna Gupta ji hello, कैसे हैं? <clears throat> ओके कृष्णा गुप्ता जी अब जा चुके हैं, बहुत अच्छी बात है। राधे राधे मयंक जी, बहुत बढ़िया। चलिए हमारे पास कौन है? अड्डा लवर। अड्डा लवर तो फ्लाइट में बैठ गए लपक के जाके दोस्तों। चलिए बहुत बढ़िया, आप भी फ्लाइट में आ जाइए। यहां देखेंगे <clears throat> शाम को हमारे पास स्टेट पीएससी के लिए कुछ क्वेश्चंस की सीरीज लेकर आए हैं। यहां पर हमारी पूरी टीम आपके लिए शाम को पांच बजे से लेकर रात को ग्यारह बजे तक आपके पास स्टेट पीएससी का यूपीपीसीएस का एग्जाम आने वाला है, उसको ध्यान में रखते हुए क्वेश्चन सीरीज लेके आए। जैसे कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था, मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करा चुका हूं यूपीपीसीएस के दो हज़ार बारह से बीस, ठीक है। यहां पर <clears throat> दोस्तों अगर अभी तक आपने अड्डा का एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं किया, अड्डा के एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लीजिए। गूगल प्ले स्टोर पे जाइए, वहां पर Adda247 सेलेक्ट कीजिए और अड्डा इंस्टॉल करने के बाद यूपीएससी सेलेक्ट करना ना भूलिए उसके अंदर। और ये सारे फीचर्स हैं आपके अड्डा के एप्लीकेशन के। दोस्तों अगर हम बात करते हैं, यहाँ पर हमारे पास एनसीईआरटी वाला बैच चल रहा है। यहाँ पर एनसीईआरटी एनसीईआरटी वाला बैच चल रहा है, सिक्स से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक एनसीईआरटी हमारे पास चल रही है। यहाँ पर ये क्लास सिक्स सेवन्थ हो चुकी है, क्लास एट्थ है। और दोस्तों आपका क्लास सिक्स का टेस्ट होने वाला है संडे को। क्या आप रेडी हैं, तैयार हैं टेस्ट के लिए? इस इस रविवार को, संडे को सुबह दस बजे आपका टेस्ट है। किस चीज का? आपके पास अफ्रीका कॉन्टिनेंट का टेस्ट है, जो मैंने आपको बताया था, वीडियो भी दी है और आपको मैंने बुक भी दी है। आपको कहां से क्या पूछूंगा देखते हैं। थर्टी क्वेश्चन दूंगा आपको, तीस क्वेश्चन देखते हैं। तीस क्वेश्चन में वो क्वेश्चन कैसे होंगे, one and two, one and three वाले ऑप्शन में होंगे। यहाँ पर ढंग से पढ़ोगे तो आप आंसर निकाल पाओगे अगर आपको अच्छी समझ है। यहां आपको मैप भी बता रहा हूं, मैप से भी क्वेश्चंस होंगे। बिल्कुल, बहुत बढ़िया। <clears throat> मोहम्मद कासिम जी यूपीपीसीएस के बारे में, मोहम्मद कासिम जी शाम को पांच बजे वाले बैच में आना है, पांच बजे यूपीपीसीएस के बारे में आपको बता दूंगा, ठीक है। शाम को पांच बजे स्टेट पीसीएस वाले बैचेस हैं। ओके चलिए बहुत बढ़िया अखिल जी, बहुत बढ़िया। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, देखिए यहाँ पर देखिए पूरा पोर्टफोलियो बता चुका हूं, टेस्ट कैसे लूंगा आपका। देखो हम बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर earth and its land form, ठीक है। ये तो हमारा यूनिट पूरा हो चुका है, एशिया पूरा हो चुका होने वाला है, सॉरी। यहाँ पर chapter number six, chapter number seven, chapter number eight, chapter number nine complete है एशिया के। चैप्टर नंबर टेन में इंडोनेशिया, मलेशिया, मलेशिया शुरू करने वाले हैं आज हम, इंडोनेशिया खत्म कर चुके, मलेशिया आज स्टार्ट करेंगे और मलेशिया हमारा कल तक खत्म हो जाएगा।
मतलब मंडे को हम लोग जाने वाले हैं चाइना। हिंदी चीनी भाई भाई, हिंदी चीनी भाई भाई, मतलब मंडे को कहाँ जाएंगे? चाइना जाएंगे। चाइना के बाद सीधे जापान जाने के बाद यूनिट छोड़ के हम आ जाएंगे अपने प्यारे भारत के अंदर यहां पर। बिल्कुल welcome सलाम सुमैया जी, कैसे हैं? आकाश जी महाराज कैसे हैं? ज्योति पाठक जी, बीपीएससी का टाइमिंग नहीं दिख रहा है। चलिए एक बार आप क्लास से कांटेक्ट कर लेना, ठीक है? क्लास के बाद आप कांटेक्ट कर लेना, आपको बता दूंगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम बात करते हैं, हमारे पास यहाँ इंडोनेशिया, मलेशिया, ठीक है, ये दो हमारे पास क्या है, कंट्री है। आज हम बात करने वाले हैं मलेशिया के बारे में। तो दोस्तों मैंने बात किया है, आज हमारे पास चैप्टर नंबर टेन का इंडोनेशिया कंप्लीट कर चुका हूं मैं। आज मैं स्टार्ट करने वाला हूं मलेशिया, ठीक है। इंडोनेशिया वाला टॉपिक हमारे पास ऑलरेडी ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है इंडोनेशिया, ठीक है, ये पूरा इंडोनेशिया कंप्लीट है। इंडोनेशिया का मैप मैंने आपको दिखाया था यहाँ पर। चलिए आज पहले मैप देखते हैं, बाद में हम आगे बढ़ेंगे। आज बात करेंगे मलेशिया के बारे में, ठीक है। यहां पर मलेशिया ये रहा दोस्तों, देखिए ये मलेशिया है। अब सवाल आता है मेरे सामने मलेशिया के बारे में मुझे क्या क्या जानना है। सबसे पहले सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं यहाँ मलेशिया के बारे में, ध्यान से देखेंगे। चलिए बहुत बढ़िया, एक बार क्लास को लाइक कर देंगे फटाफट दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर आगे देखिए, आकाश जी मलेरिया नहीं पढ़ेंगे, कृष्ण गुप्ता जी, चलिए बहुत बढ़िया। चलिए एक बार क्लास को लाइक कर देंगे दोस्तों, आप लाइक नहीं करते क्लास को, देखो आधे आधे लाइक हुए हैं और डबल बच्चे बैठे हुए हैं क्लास में। जल्दी फटाफट एक बार क्लास को लाइक करेंगे दबा के, जल्दी से फटाफट। मैं आपके कमेंट देख रहा हूँ लैपटॉप में यहाँ पर। चलिए अभिषेक शर्मा जी भी आ चुके हैं, Shiv ji very very good morning, कैसे हैं? ओके बहुत बढ़िया दोस्तों। देखिए सबसे पहले अगर मेरे पास कोई कंट्री दिखती है, कंट्री का नाम है मलेशिया। अब मैं मलेशिया की बात करूंगा, जो मेरे पास इस कलर में, कलर फॉर्मेट में दिखेगा वो मलेशिया है। अब मेरे पास सवाल आता है मलेशिया का अक्षांश रेखा कितना, लैटिट्यूड्स, मतलब लैटिट्यूड्स मतलब होता है लेटी हुई रेखा। पहले स्टार्ट करूंगा, देखो मलेशिया के नीचे से इक्वेटर के पास से यहां से स्टार्ट करते हैं हम लोग मलेशिया, ये रहा, ठीक है। इसको क्या कहते हैं, मलेशिया का अक्षांश रेखा लैटिट्यूड। ये इक्वेटर के नॉर्थ में वन डिग्री नॉर्थ, इक्वेटर के उत्तर में एक डिग्री उत्तर से लेकर, और ये वाला जो एरिया आप देख पा रहे हैं यहां पर, ये वाला एरिया, यहां पर, ठीक है, ये वाला जो एरिया है दोस्तों ये है सेवन डिग्री नॉर्थ। कौन सा है? Seven degree north. इसका मतलब अगर पूछे कोई मलेशिया का अक्षांशीय विस्तार कितना है, मलेशिया का लैटिट्यूडनल एक्सटेंट कितना है, कोई पूछता है कहां से कहां तक पड़ेगा मलेशिया, लैटिट्यूड को कहते हैं अक्षांश कहते हैं हिंदी में। मलेशिया कहां से कहां तक पड़ता है? एक डिग्री उत्तर से लेके सात डिग्री उत्तर तक पड़ता है यहां पर, ठीक है। अब दोस्तों लॉन्गिट्यूड में बड़ी दिक्कत आती है लॉन्गिट्यूड के अंदर, क्यों? क्योंकि देखो लैटिट्यूड तो यहां से निकल जाएगा, लॉन्गिट्यूड भी दोस्तों यहां से अगर मैं बात करूंगा इस जगह से यहां पर ये लॉन्गिट्यूड हो गया देशांतर रेखा, ठीक है, यहां पर यहां आपको मिलेगा ये 100 डिग्री ईस्ट, ठीक है। अब दोस्तों यहां तक देखो यहां पर खत्म हो जाएगा, यहां मिलेगा आपको 103 डिग्री ईस्ट, ठीक है। 100 से 103 तक ये मुख्य भूमि हो गई। पर मलेशिया का एक कब्जा मैंने आपको बताया बोर्नियो पे भी है, बोर्नियो, तो बोर्नियो पे दोस्तों यहां पर मिलेगा आपको ये वाला एरिया, ठीक है, ये मिलेगा आपको 110 डिग्री ईस्ट, ठीक है। और ये मलेशिया आपके पास यहां तक जा रहा है, यहां पर, ठीक है, यहां पर जा रहा है इस जगह आप देख सकते हैं यहां पर देखिए, ठीक है, अब हो जाएगा। देखिए अब यहां से बात करते हैं, यहां पर ये वाला एरिया आप देख पा रहे हैं यहां पर, यहां पर, ठीक है, इस पॉइंट की बात करता हूं यहां पर, मतलब यहां से लेके यहां तक ये दूसरी तरफ हो गया ये वाला मलेशिया, तो ये होगा 120 डिग्री ईस्ट, 120। अब दोस्तों लॉन्गिट्यूड तो चार निकल गए इसके, ठीक है, यहां पर कैसे चार निकल गए, 100 डिग्री ईस्ट से लेके 103 डिग्री ईस्ट मलाया प्रायद्वीप, फिर वहां जाते 110 से लेके 120 डिग्री ये ईस्ट हो गया, यहां पर लॉन्गिट्यूड दो तरफ निकल गए यहां पर, बिल्कुल बहुत बढ़िया। इंडोनेशिया कहां गया? ओके माता जी आ चुकी हैं, चलिए बहुत बढ़िया। इंडोनेशिया कहां गया भैया? ये इंडोनेशिया है माता रानी, इधर देखो ध्यान से, इंडोनेशिया ये रहा इसके नीचे, ठीक है, यहां पर। अब मैं आपको लिखवाता हूं पहले इसका लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड, इसका दोनों मिला के ये वाला एरिया ये वाला एरिया मिला के दोस्तों अगर यहां की बात करूंगा, इसको हम लोग बोलते हैं मलाया प्रायद्वीप। क्या बोलते हैं इसको? मलाया प्रायद्वीप बोलते हैं, मलाया पेनिनसुला ये रहा। यहां पर मिला के कुल मिला के ग्यारह राज्य हैं। कितने हैं? ग्यारह राज्य हैं यहां पर, ग्यारह प्रांत हैं, इलेवन प्रोविंसेस हैं यहां पर। कहां पर? इस वाले हिस्से में ग्यारह प्रांत हैं। अगर दोस्तों इसकी बात करेंगे यहां पर, यहां पर दो प्रांत हैं, ठीक है, दो प्रांत है, एक प्रांत एक राज्य कौन सा है? सरावक, सरावक नाम का राज्य ये रहा, और ये वाला राज्य सबाहा, कौन सा है? सबाहा प्रांत, सबाहा राज्य, ठीक है। ये दो राज्य यहां पर है, इसका मतलब यहां पर दो राज्य यहां मिलेंगे हमारे पास बोर्नियो के नॉर्थ में, और 11 यहां मिलेंगे। 11 प्लस 2 होते हैं 13, 13 स्टेट से यहां पर कितने राज्य हैं टोटल? 13 राज्य हैं यहां पर। कहां? इंडोने आपके पास मलेशिया में, ठीक है, मलेशिया में 13 राज्य। यहां तक समझ में आया? पवन शर्मा जी गुड मॉर्निंग, चलिए बहुत बढ़िया। <clears throat> मलाया बिल्कुल सही बात है यहाँ पर, बिल्कुल बाटू केव से, बाटू केव भी अखिल जी। और उसके अलावा हमारे पास यहां पर सबसे ऊंची चोटी इसकी कौन सी है? किनाबालू, ठीक है। मलेशिया की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? किनाबालू। किनाबालू, अभी चलेंगे हम किनाबालू में यहां पर। अब मैं आपको लिखवा देता हूं थोड़ा सा यहां पर, चलिए देखते पहले लिख लेते हैं हम लोग, ठीक है। यहां पर देखिए हमारे पास आज टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं हम लोग मलेशिया। जल्दी जल्दी अपने अपनी कॉपी में लिख लेंगे आप सब भाई बहन जितने भी हैं क्लास में मौजूद। मलेशिया, एक बार क्लास को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए फटाफट क्लास को जल्दी से, वरना माता रानी आ चुकी हैं, पाप लगा देंगी। आगे देखिए जल्दी फटाफट, एक बार क्लास को लाइक कर देंगे फटाफट जल्दी से। सरावाक सबाहा, चलिए बहुत बढ़िया। इधर देखिए सर, हम बात करेंगे मलेशिया। मलेशिया होता क्या है दोस्तों, हम बात करते हैं पहले, सबसे पहले मलेशिया का हम लैटिट्यूड देखते हैं। मलेशिया का हम लैटिट्यूड देखेंगे, फिर उसके बाद मलेशिया का हम लॉन्गिट्यूड देखेंगे। यहाँ पर मैंने आपको बार बार बताया लॉन्गिट्यूड की बात करेंगे, यहाँ पर लॉन्गिट्यूड दो जगह मिलेगा मलेशिया का, फिर मलेशिया का इसमें एरिया देखेंगे हम लोग यहाँ पर, ठीक है। इसका मतलब दोस्तों हम लोग क्या बोलते हैं मलेशिया के बारे में, यहां पहले मलेशिया का मैं अक्षांशीय विस्तार देखूंगा, अक्षांशीय विस्तार, फिर मलेशिया का मैं देशांतर विस्तार देखूंगा यहां पर, फिर मलेशिया का मैं क्षेत्रफल देखूंगा, ठीक, यहां पर, ठीक है। देखिए यहां लैटिट्यूड की बात करते हैं दोस्तों, लैटिट्यूड इसका एक डिग्री उत्तर से लेकर सात डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा तक है। लॉन्गिट्यूड दोस्तों यहां पर एक पड़ता है 100 डिग्री ईस्ट से लेकर 103 डिग्री ईस्ट तक। हमारे पास जो है वो कौन सा मलाया प्रायद्वीप वाला है, मलाया मिलेगा आपको कहां पर, यहां से यहां तक, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों 110 डिग्री ईस्ट से लेकर हमारे पास 120 डिग्री ईस्ट तक जो मेरे को मिलेगा वो कौन सा मिलेगा हमारे पास, सरावक और सबाहा, ठीक है। यहां पर ये हो गया। इसका एरिया की बात करूंगा, क्षेत्रफल, तो दोस्तों क्षेत्रफल इसका है तीन लाख तीस हजार वर्ग किलोमीटर, ठीक है, तीन लाख तीस हजार वर्ग किलोमीटर का क्षेत्रफल है। एक बार क्लास को लाइक शेयर सब्सक्राइब फटाफट जल्दी से। बिल्कुल बहुत बढ़िया, चलिए फटाफट करेंगे एक बार। बिल्कुल बिल्कुल तीन लाख अमन गुप्ता जी बिल्कुल ठीक है। यहां पर इतनी बात क्लियर है। यहां पर तो हम बात कर सकते हैं हमारे पास मलेशिया, ठीक है, मलेशिया हमारे पास जो लैटिट्यूड है मलेशिया का वो कौन सा है, मलेशिया का लॉन्गिट्यूड मलेशिया का कौन सा है हमारे पास, और एरिया मलेशिया का कितना है यहां पर। तो हमारे पास तीन चीजें हो चुकी है दोस्तों, लैटिट्यूड, लॉन्गिट्यूड और एरिया मलेशिया के अंदर। यहां तक कॉपी कर लिया, फटाफट बताएंगे, यहां तक कॉपी हो गया <clears throat> बताइए, कॉपी कर लिया, मतलब अभी चल रहा है हम लोग यहां पर, ठीक है, यहां पर कॉपी कर लिया आप लोगों ने, जल्दी बताइए, जल्दी से कॉपी करेंगे इसको फटाफट, फिर हम आगे चलते हैं मलेशिया के अंदर। चलिए साइड हट गया मैं, जल्दी से कॉपी करेंगे फटाफट आप लोग। चलिए बहुत बढ़िया, लिख लिया बिल्कुल। चलिए आगे देखते हैं, हम बोलते हैं यहां पर अगला बोल सकते हैं Malaysia is divided into two parts, ठीक है, यहां पर इसको लिखेंगे मलेशिया को दो भागों में बांटा जाता है, ठीक है। यहां पर कौन कौन से दो पार्ट है इसके, एक पार्ट ये वाला और एक पार्ट ये वाला, ठीक है। एक पार्ट का नाम है मलाया प्रायद्वीप, मलाया पेनिनसुला, और दूसरा पार्ट है इसका, या कह सकते हैं हम लोग यहां पर नॉर्थ ऑफ बोर्नियो, ठीक है, इसको हिंदी में बोल देते हैं हम लोग यहां पर मलाया प्रायद्वीप और बोर्नियो के उत्तर में, ठीक है। यहां पर मलाया प्रायद्वीप की बात करेंगे, यहां पर मलाया प्रायद्वीप में आपको मिलेंगे यहां ग्यारह प्रांत और यहां पर आपको मिलेंगे मतलब नॉर्थ बोर्नियो में आपको मिलेंगे यहां पर दो प्रांत, ठीक है, मतलब प्रांत को बोलते हैं प्रोविंसेस, प्रोविंसेस और ये प्रोविंसेस, ये दो तो आपको पता ही है कौन से, सरावक और सबाह, ठीक है। यहां पर अब हमने मलेशिया को दो पार्ट में बांट दिया, एक भाग, एक भाग तो हो गया हमारा मलाया प्रायद्वीप, क्या मलाया पेनिनसुला, दूसरा पार्ट हो गया हमारा नॉर्थ ऑफ बोर्नियो, बोर्नियो के उत्तर में जो मैंने अभी दिखाया आपको यहाँ पर कौन सा, बोर्नियो के उत्तर में दो राज्य पड़ते हैं, कौन से हमारे पास सरावक और हमारा सबाह। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया, बिल्कुल नीरज यादव जी, चलिए बहुत बढ़िया। एक बार क्लास को लाइक कर देंगे तो लाइक, क्लास को जिन लोगों ने लाइक नहीं किया जल्दी लाइक कर देंगे क्लास को फटाफट जल्दी से। यहां तक क्लियर हो गया बताइए, is it copied? Viraj ji CBI attitude की आईडी ब्लॉक, चलिए मैं करवाता हूं। चलिए देखिए यहां पर आई होप सो इतना कॉपी हो गया। अब मैं आपको दूसरी चीज दिखाता हूं, यहां पर अब मैप दिखाता हूं, बताइए कॉपी कर लिया आप लोगों ने, इज इट कॉपीड नाउ? अब मैं आपको मैप दिखाता हूं, नक्शा दिखाता हूं। अब हमारे पास मलेशिया को अलग कौन-कौन करता है, सवाल कैसे बनते हैं एग्जामिनेशन में, बिल्कुल चलिए बहुत बढ़िया। <clears throat> एसजीपी मोटिवेशन, ओके राज मुरारी जी जल्दी लिखेंगे फटाफट, राज मुरारी जी, अखिल रंजन जी, बिल्कुल। चलिए दोस्तों एक बार क्लास को जिन बच्चों ने लाइक नहीं किया एक बार लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देंगे। मैं आपको मैप दिखाता हूं आप यहां पर देखिए, अब देखिए यहां पर क्वेश्चन कैसे बनते हैं। और देखो ये मान लेते हैं, देखो इस वाले मैप में देख लेते हैं हम लोग, यहां पर ये वाला जो एरिया येलो कलर में दिख रहा है, येलो वाला, ये मलेशिया है। अब सवाल अगर पूछे देखो मलेशिया में, इसमें मैं इसको बोल सकता हूं मलाया प्रायद्वीप, इस वाले येलो पार्ट को मलाया प्रायद्वीप मतलब पेनिनसुला, पेनिनसुला मतलब होता है तीन तरफ पानी से घिरा हुआ, ठीक है यहाँ पर। और दोस्तों ये वाला जो आइलैंड दिख रहा है, ये वाला आइलैंड इंडोनेशिया के, इंडोनेशिया, इंडोनेशिया का सुमात्रा है। सुमात्रा किस कंट्री के पास है? सुमात्रा आइलैंड किस कंट्री का है? इंडोनेशिया का एक द्वीप है सुमात्रा, ठीक है यहाँ पर। अब सवाल आता है मलेशिया और इंडोनेशिया को अलग कौन करता है? ये पानी का रास्ता करेगा, ठीक है। इसको हम लोग किस नाम से जानते हैं दोस्तों, मैं यहां लिख देता हूं नीचे, यहां पर इसको बोलते हैं मलक्का जल संधि। याद रखना, मलेशिया और इंडोनेशिया को या मलेशिया या सुमात्रा को अलग कौन करेगा? हमारे पास मलक्का जल संधि, मलक्का स्ट्रेट करता है, ठीक है। इसको क्या कहते हैं? मलक्का जल संधि, सबसे इंपॉर्टेंट है जल संधि। अब ये तो हो गया मलेशिया इंडोनेशिया को अलग करेगा या मलेशिया सुमात्रा को अलग करता है मलक्का जल संधि। अगला सवाल दोस्तों, अब देखो ध्यान से, ये मलाया प्रायद्वीप हो गया, मलेशिया का एक पार्ट इधर भी तो है सरावक। अब सवाल आता है मलाया प्रायद्वीप को और मलेशिया के दो भाग से अलग कौन सा सागर करेगा दोस्तों? ये बीच में जो सागर पड़ता है, इस सागर को कहते हैं साउथ चाइना सी। क्या कहते हैं? ये सागर जो अलग करता है इसको कहते हैं साउथ चाइना सी, ठीक है। इसको दुनिया का सबसे बड़ा सागर यही है, दुनिया का सबसे बड़ा सी यही है, साउथ चाइना सी। इसको हिंदी में मैं लिख देता हूं यहां पर, दक्षिणी चीन सागर, चीन सागर, ठीक है। तो मेरे सामने दो चीज क्लियर हो गई, मलेशिया के दो पार्ट हैं, पहला पार्ट दूसरा पार्ट। पहला पार्ट मलेशिया का इंडोनेशिया से अलग करेगा मलक्का जल संधि, मलक्का स्ट्रेट, ये वाला हिस्सा मलक्का स्ट्रेट हो गया हमारे पास, ठीक है। यहाँ पर इसके अलावा मला, मतलब मलेशिया और सारावक सबाह को अलग कौन करता है? ये साउथ चाइना सी बीच में है यहाँ पर। I hope so इतनी बात क्लियर है, बिल्कुल बिल्कुल। मलक्का स्ट्रेट, बिल्कुल, सुमात्रा जावा सुंडा होता है, बिल्कुल सही बात है यहाँ पर, बिल्कुल। अलीना श्रीवास्तव जी कैसे हैं? बहुत दिन बाद दिखे क्लास के अंदर, बिल्कुल ठीक है, समझ में आ गया। तो मैं आपको लिखवा देता हूं, ये देखो मैंने यहां तो आपको मैप में दिखा दिया कैसे होता है, पर मैं लिखवा और देता हूं आपको यहां पर कॉपी के अंदर, जैसे कि आपको याद रहेगा, ठीक है। मैप तो आप भूल जाओगे अभी, यहां पर मैप में दिखा के, क्योंकि मैं ऐसे ही क्वेश्चन दिया आपको। संडे को जो टेस्ट देने आप लोग आओगे, संडे को आपको ऐसे ही क्वेश्चन मिलेंगे, मैप से भी क्वेश्चन मिलेंगे और जो पढ़ाया है कॉन्सेप्ट वहां से भी क्वेश्चन मिलेंगे। देखते हैं संडे को कितने बच्चे अपना दिमाग लगा पाते हैं। दिमाग ऊपर वाले ने सबको दिया है, सब दिमाग लगा सकते हैं। देखिए अगर हम बात करेंगे Malaysia, Malaysia is separated by, ठीक है, यहां पर अब कह सकते हैं मलेशिया को अलग करता है, अलग करता है, ठीक है। कौन अलग करता है मलेशिया को? देखिए दो चीजें की बात करेंगे हम यहां भी। पहला पार्ट मलेशिया को अलग कौन करेगा यहां, पहले हम देखते हैं हमारे पास अगर ये मलेशिया और इंडोनेशिया, इंडोनेशिया पूछ लेगा, या इंडोनेशिया का एक आइलैंड है सुमात्रा, इंडोनेशिया का आइलैंड कौन सा है? सुमात्रा, ठीक है। यहाँ पर या एक काम कर सकते हैं, इसको ऐसे लिख सकते हैं हम लोग यहाँ पर मलेशिया और सुमात्रा कह सकता हूं डायरेक्टली मैं, ठीक है, मलेशिया और सुमात्रा कह सकता हूं मैं यहाँ पर। सुमात्रा किसके पास है? इंडोनेशिया के पास है। सुमात्रा किसके पास है? इंडोनेशिया के पास है यहाँ पर, ठीक है। एक तो ये अलग होगा, अब कौन अलग करेगा ये बताता हूं आपको यहाँ पर। दूसरी कंडीशन हमारे पास एक होता है यहाँ पर मलाया प्रायद्वीप, मलाया प्रायद्वीप और सरावक वाला हिस्सा, सरावक, इसे अलग कौन करेगा, ठीक है। अब मेरे सामने दो सवाल खड़े होते हैं यहाँ पर। एक तो होता है दोस्तों मलेशिया को सुमात्रा, सुमात्रा मतलब इंडोनेशिया, ठीक है, यहां पर। दूसरी कंडीशन मलाया सारावक, ठीक है, यहां पर इसको अलग करेगा तो मैं यहां लिख देता हूं आपके पास इस जगह इस तरह लिखेंगे, आपको याद भी रहेगा चीजें। तो ये करता है दोस्तों, हम कह सकते हैं मलक्का जल संधि, मलक्का जल संधि, और ये होता है हमारे पास South China Sea, South China Sea, ठीक है। इसको बोल सकते हैं हम लोग यहां पर मलक्का जल संधि दक्षिण चीन सागर, ठीक है। यहां पर तो मैंने आपको यहां पर क्या है पूरी कहानी बता दी। यहां पर मलेशिया सुमात्रा पूछ ले या मलेशिया इंडोनेशिया पूछ ले, अलग कौन करेगा इसको? मलक्का जल संधि। मलाया द्वीप और सारावाक आइलैंड को अलग कौन करता है यहां पर हमारे पास? साउथ चाइना सी। बताइए क्लियर हो गया? ओके, दिल जले जी आ चुके हैं, नमस्कार दिल जले जी, कैसे हैं? ठीक है, यहां पर I hope इतनी बात क्लियर है। जिन लोगों ने लाइक नहीं किया, लाइक शेयर सब्सक्राइब जल्दी करेंगे क्लास को फटाफट जल्दी से। चलिए दिल जले जी आ चुके हैं क्लास में, स्वागत है आपका। I hope so यहां तक क्लियर है, बिल्कुल done. Sakshi Chauhan ji, Malacca Strait, Sumatra, Malaysia, South China Sea, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया साक्षी जी, चलिए बहुत बढ़िया, ठीक है, यहाँ तक I hope so copy हो गया। अब मैं आपको कुछ और दिखा रहा हूँ यहाँ पर। अब दोस्तों मलेशिया का फिजिकल फीचर लिखेंगे हम लोग, ठीक है, यहाँ पर मैं फिर मैप में दिखाता हूँ, अभी आपको दोबारा मैप में ले चलता हूँ। मलेशिया का हम बात करेंगे physical feature, physical feature of Malaysia, कल ये मलेशिया कंप्लीट हो जाएगा। कह सकते हैं मलेशिया का भौतिक चित्रण, ठीक है। यहां पर देखिए फिजिकल फीचर की बात करेंगे, मलेशिया चलते हैं। यहां पर मलेशिया हमारे पास कहाँ है, बढ़िया सा मलेशिया देखते हैं, एक सेकेंड, ये रहा। चलिए इसको देखते हैं, इस मैप को। बताइए यहां तक समझ में आ रहा है आप लोगों को? बताइए यहां तक समझ में आया सभी को? बिल्कुल, चलिए बहुत बढ़िया। हम्म, ठीक है, यहां बिल्कुल, चलिए बहुत बढ़िया, देखते हैं यहां पर आगे। देखिए देखिए दोस्तों, अब बात करते हैं मलेशिया के फिजिकल फीचर की बात करते हैं। यहां पर सुनेंगे ध्यान से, बोर्ड पे देखेंगे। देखो मलेशिया का सेंटर पार्ट है, ठीक है, मलेशिया का मध्य भाग है। यहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर ये मलेशिया का मध्य भाग उत्तर से दक्षिण तक ये क्या है, पर्वतीय क्षेत्र है। ये क्या है, उत्तर से दक्षिण तक पर्वत है यहां पर मलेशिया के अंदर। और ये वाला सेंट्रल पार्ट जो है, सेंट्रल पार्ट मध्य भाग जो है मलेशिया का पूरा पर्वतीय भाग है। याद रखना ये क्या है, पर्वत है। These all are the mountain regions of Malaysia. मैं इसको मार्क कर देता हूं यहां पर, पहले आपकी लिख देता हूं यहां पर, ये पर्वत है आपके पास यहां पर दोस्तों, इसको बोलेंगे टेनासारेम हिल्स। इसको ढंग से लिख देता हूं, इसको देखेंगे कौन कौन से हिल्स हैं यहां पर, sorry T E N A double S E R I M, Tenasserim hills पड़ती है यहां पर मलेशिया में, ठीक है। ये वाली जो हिल्स है हमारे पास दोस्तों, ये भी एक पहाड़ी है, ये पहाड़ी इलाका है, इसको बोलेंगे टिटीवांगसा, टिटी वांगसा, टिटी वांगसा हिल्स, ठीक है, ये टिटी वांगसा हिल्स हो गई, टिटी वांगसा हिल्स। और ये क्या है आपके टेनासेरम हिल्स हो गई, ये दो पहाड़ियां हैं। इसका मतलब मलेशिया का सेंट्रल पार्ट जो मध्य भाग है हमारे पास दोस्तों कैसा है, पहाड़ों से घिरा है पहाड़, और उसके बीच में जो इलाका वहां लोग रहते हैं, बिल्डिंग्स बनी है, लोग निवास करते हैं। यहाँ पर एग्जाम्पल जो मैं आपके लिए ये मार्क कर रहा हूँ, यहाँ पर ये क्या है, ये माउंटेन रीजन है। These are the mountain regions of Malaysia. यहाँ पर लोग रहते हैं, यहाँ पर इस पर्वत का नाम चाहो तो लिख लेना साइड में कहीं, ठीक है, ये माउंटेन रीजन है। अब दोस्तों इसके बाद माउंटेन्स के बाद अगर हम बात करेंगे, यहाँ पर हमारे पास ये वाला जो इलाका है, देखिए ये जो इलाका आप देख पा रहे हैं यहाँ पर, ये वाला एरिया, ये तटीय इलाका है, कोस्टल एरिया, कोस्टल एरिया है आपके पास, ये तटीय इलाका यहाँ पर, ये क्या है, तटीय इलाका है, ठीक है, तटीय इलाका। और इसके अलावा ये वाला जो कोस्टल एरिया आप देख पा रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पतला सा सकड़ा सा रास्ता है, ये क्या है आपका कोस्टल प्लेन से मैदान है, ये मैदान है। इसका मतलब हमने क्या देखा यहाँ पर, इसके मध्य भाग में सेंट्रल पार्ट में माउंटेन्स है, और कोस्ट पे जो तट है, तट के तटीय इलाके पे हमारे पास क्या है यहाँ पर दोस्तों, तटीय इलाके पे हमारे पास आपको मिलेगा क्या, ये मिलेंगे प्लेन्स, मैदान, ठीक है। यहाँ पर इसका मतलब बीच में क्या है आपके पास, यहाँ पर पर्वत है, माउंटेन्स है, यहाँ पर सेंट्रल पार्ट में पर्वत है, और इसके तटीय इलाके में क्या है, मैदानी भाग है। अब आते हैं इस साइड आते हैं हमारे पास बोर्नियो के इधर, यहाँ देखते हैं इधर क्या है, देखो बोर्नियो आइलैंड की नॉर्थ पे आते हैं तो दोस्तों यहाँ से अगर देखो यहाँ पर पर्वतों की बात करेंगे, पर्वत की जो ऊंचाई होती है यहाँ पर, यहाँ आपको बारह सौ मीटर से लेकर इक्कीस सौ मीटर तक पर्वत मिल जाएंगे। कितने, बारह सौ मीटर से लेकर इक्कीस सौ मीटर तक आपको माउंटेन मिल जाएंगे, चोटियां मिल जाएंगी आपको, ठीक है, यहाँ पर बिल्कुल ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पर, चलिए बहुत बढ़िया, विराज जी करवा देंगे। बैकएंड टीम अगर सुन रही है तो सीबीआई एटीट्यूड को अनब्लॉक कर देंगे अगर बैकएंड टीम है हमारे पास अभी। देखिए दोस्तों, तो हम कह सकते हैं यहाँ फिजिकल फीचर्स में मलेशिया का सेंट्रल पार्ट पे क्या है दोस्तों, एक पर्वतीय भाग है, माउंटेनियस रीजन है। कौन कौन से माउंटेन पड़ते हैं, ये हिल से लंबे से नॉर्थ से लेके साउथ तक माउंटेन आते हैं यहाँ पर। इस माउंटेन का नाम है टेनासरम हिल्स, टेनासरम हिल्स, और दूसरा है तितिवांगसा, तितिवांगसा कौन सा है, तितिवांगसा, तितिवांगसा हिल्स और तनासरी हिल्स हमारे पास कहाँ मिलेगा, यहाँ पर ये मलेशिया के अंदर मिलेगा। और जो बीच वाला इलाका है वहां लोग रहते हैं। यहाँ चोटियां ज्यादा ऊंची ऊंची नहीं होती, कम से कम बारह सौ मीटर और मैक्सिमम इक्कीस सौ मीटर तक की चोटियां मिल जाएंगी यहाँ पर। और इसका जो कोस्टल जो तटीय इलाका है वहां पर बहुत पतला नैरो स्ट्रेच ऑफ लैंड है, मतलब एक कोस्टल प्लेन है, तटीय इलाके में तटीय मैदान पाए जाते हैं यहाँ पर। अगर मैं इस भाग में आता हूं यहाँ पर दोस्तों, ये वाले भाग में ज्यादा घने जंगल मिलेंगे, ज्यादा घने जंगल और पर्वतीय भाग है पूरा का पूरा, लगभग लगभग आपको यहाँ पर पर्वती पर्वत मिलेंगे। ये पूरा पर्वतीय इलाका है पूरा, ठीक है। ये पूरा क्या है दोस्तों, ये पूरा का पूरा पर्वतीय इलाका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं माउंटेन रीजन, यहाँ पर माउंटेन ही माउंटेन मिलेंगे आपको अगर आप यहाँ जाओगे। यहाँ पर ये वाला पूरा इलाका कैसा है, this whole area is a mountainous region, यहाँ पर्वती पर्वत है दोस्तों। और याद रखना मलेशिया की सबसे ऊंची चोटी वही है, ठीक है। मलेशिया की सबसे ये पूरा इलाका कौन सा है दोस्तों, माउंटेनियस रीजन है हमारे पास, पर्वतीय भाग है। और सबसे ऊंची चोटी कौन सी है दोस्तों, यहाँ पर किनाबालू, ठीक है। सबसे ऊंची चोटी क्या है मलेशिया की, यहीं पर ही पड़ेगी, मतलब highest peak, highest peak of Malaysia, highest peak of Malaysia, उसका नाम है किनाबालू, किनाबालू, किनाबालू सबसे ऊंची चोटी है मलेशिया की। बिल्कुल बिल्कुल, बोर्नियो के जंगल डिस्कवरी चैनल पे देखे थे, बिल्कुल बिल्कुल। आ, बिल्कुल दिलजले जी दे देंगे, आप मांग लेना, आपको दे देंगे, ठीक है। यहाँ पर चलिए बहुत बढ़िया। अगर बैक एंड टीम हमारे सामने है तो हम सीबीआई एटीट्यूड को अनब्लॉक कर दीजिए। सीबीआई एटीट्यूड पढ़ने वाला बच्चा है, ठीक है, इसको अनब्लॉक कर दीजिए फटाफट। चलिए बहुत बढ़िया, यहां तक क्लियर है, बताइए यहां तक क्लियर है। देखिए किनाबालू, किनाबालू हमारा मलेशिया की सबसे ऊंची चोटी पड़ेगी, जो इसकी ऊंचाई है 4101 metre above the sea level, मतलब कितना है 4101 metres above the sea level, ये इसकी ऊंचाई होती है। और देखो ये दोस्तों ये पड़ा हुआ है किनाबालू, ये रहा किनाबालू हमारे पास, ये किस राज्य में पड़ेगा, ये सबाहा प्रांत में पड़ेगा। कहां पड़ेगा, सबाहा प्रांत में पड़ेगा यहां पर, ठीक है। ये वाला इलाका हो गया। इसके अलावा दोस्तों हम बात करते हैं हमारे पास, अब मैं आपको दिखाता हूं यहां पर देखो यहां पर हमारे कोस्टल प्लेन्स, तटीय मैदान बहुत पतले सकड़े थे, पर दोस्तों यहां ऐसा नहीं है। यहां के जो कोस्टल प्लेन्स है यहां पतले नहीं है, बहुत ज्यादा ब्रॉड है। यहां के कोस्टल प्लेन्स जो है, तटीय मैदान, ये पतले पतले रास्ते नहीं है, ये क्या है, बहुत ज्यादा चौड़ा रास्ता है यहाँ पर। ये मैदान बहुत चौड़े मिलेंगे आपको यहाँ पर इस जगह, ठीक है। ये वाला एरिया क्या है, ये मैदानी भाग है, आप देख सकते हैं। यहां पर आपको तटीय मैदान कैसे मिलेंगे, यहां चौड़े मैदान मिलेंगे इस जगह। ये पूरा कोस्टल प्लेन से यहां पर इस जगह। तो हमने क्या देखा, यहां पर दो ही चीज देखी, एक तो पहाड़ देखे और एक मैदान देखे यहां पर। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहां पर मैंने आपको क्या दिखाया, एक फ्लैशबैक में जाते हैं दो मिनट के लिए। हमने क्या देखा कि मलेशिया का फिजिकल फीचर्स, मलेशिया के सेंट्रल पार्ट में, मध्य भाग में क्या है, पर्वतीय भाग है, जो उत्तर से दक्षिण तक चोटियां आ रही हैं पर्वत की चोटी 1200 से 2100 मीटर के बीच में है। इन पर्वतों के नाम क्या है हमारे पास, यह है टेनासारम हिल्स, ये रही टेनासारम हिल्स, और दूसरा है दोस्तों टिटिवांगसा, टिटिवांगसा हिल्स यहां पर लेगी, ठीक है। और इसके जो तटीय इलाके कोस्टल प्लेन्स है यहाँ पर, यहाँ मैदानी भाग है, बहुत पतले पतले मैदान मिलेंगे यहाँ पर, ठीक है।
अब आते हैं दूसरे भाग में, यहाँ पर मलेशिया के, यहाँ पर हमारे पास अधिकतर एरिया जो है हमारे पास पर्वतों से जंगलों से घिरा हुआ है यहाँ पर, तो पर्वत और जंगल आपको यहीं मिलेंगे मैक्सिमम पार्ट में, कहाँ, सरावाक और सबाह प्रांत के अंदर, ठीक है। पर उसके जो मैदान है, तटीय मैदान, कोस्टल प्लेन्स, वो बहुत ही ज्यादा चौड़े हैं। ये चौड़े मैदान यहाँ हैं और पतले मैदान यहाँ हैं। बताइए समझ में आई इतनी बात, फटाफट बताइए यहाँ पर। बिल्कुल बहुत बढ़िया प्रतिभा जी। हम्म, ऑरेंगुटन्स भी होते हैं, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया। चलिए बताइए यहां तक क्लियर है? I think is it clear? बताइए यहां तक क्लियर है? लिखवाऊं इस पॉइंट को जो मैंने समझाया है फिजिकल फीचर्स में, बताइए लिखवाऊं? कृष्णा जी हाँ, डेवलपमेंट तो है पर वो छोटा कंट्री है, पॉपुलेशन भी बहुत कम है उसकी, छोटा कंट्री है, पॉपुलेशन। एक बार क्लास को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देंगे फटाफट, जल्दी से फटाफट, ठीक है। चलिए देखते हैं, अब हम लिखते हैं इसको। देखिए फिजिकल फीचर, बिल्कुल, चलिए बहुत बढ़िया। देखिए हम बोल सकते हैं यहां पर the central part of, the central part of Malaysia is covered by, is covered by mountain valleys with an average height of, average height of 1200 meters to 2100 meters। देखिए बोल सकते हैं हमारे पास मलेशिया का मध्य भाग, मलेशिया का मध्य भाग पहाड़ियों से घिरा है, पहाड़ियों से घिरा है, मध्य भाग पहाड़ियों से घिरा है, जो कि 1200 मीटर से 2100 मीटर तक विस्तृत हैं। इसको कॉपी करेंगे यहां पर, यहां, ठीक है, यहां पर देखिए, यहां पर आगे देखते हैं, the coastal plains of Malaysia is narrow, the coastal plains of Malaysia is narrow. Malaysia का तटीय भाग संकरा है, ठीक है, इसको कॉपी करेंगे फटाफट, जल्दी लिखेंगे, जल्दी कॉपी करेंगे दोस्तों। मैंने आपको अभी खाली मलेशिया बताया, अभी मैं सारावाक और वहां जाने वाला हूं। कहां पर? सारावाक और सबाह प्रांत। बेटा पढ़ाई लिखाई कर लिया करो थोड़ी सी। दिल जले आफरीन। बोर्नियो कंट्री नहीं है प्रतिभा कुमारी जी, कल मैंने आपको बताया था बोर्नियो कंट्री नहीं है, इंडोनेशिया का एक आइलैंड है बोर्नियो आइलैंड, हम कहते हैं, वो लोग काली मंटन कहते हैं, वो काली मंटन है। जल्दी दिल जले बेटा, ब्लॉक हो जाएगा, खुलोगे नहीं वापस दोबारा से। बैक एंड टीम बैठी है पीछे, बैक एंड टीम बैठी है, बैक एंड टीम की नजर, नजर पड़ गई अगर आपके कमेंट पे, सीधे ब्लॉक मारेगी बैक एंड टीम, फिर क्लास में आके बोलते हैं दूसरी क्लासेस में सर ये ब्लॉक अनब्लॉक करा दो, अनब्लॉक करा दो। इसलिए क्लास में पढ़ने आते हो, बी इन योर लिमिट्स, सभी लोगों से कह रहा हूं मैं यहां पर। आगे देखिए, यहां पर इतनी बात क्लियर है, बताइए कॉपी, बिल्कुल। चलिए बहुत बढ़िया। जिन लोगों ने क्लास को लाइक नहीं किया, लाइक शेयर सब्सक्राइब फटाफट जल्दी से। देखिए आगे देखेंगे, हमारे पास दूसरी कंडीशन आती है। अगर मैं बात करता हूं यहां पर Sarawak and Sabah provinces is also a mountainous region, mountainous region is also, is also a mountainous region, ठीक है। यहां पर Sarawak and Sabah is also mountainous region, but the coastal plains, but the coastal plains are broad, but the coastal plains are broad. बोल सकते हैं हमारे पास सारावक एवं सबाह प्रांत एक पर्वतीय क्षेत्र है, एक पर्वतीय क्षेत्र है, परंतु इसका तटीय मैदान बहुत चौड़ा है, ठीक है। एक पॉइंट और लिख लेंगे इसमें यहां पर, द हाईएस्ट पीक ऑफ, जल्दी बताइए कमेंट करके हाईएस्ट पीक कौन सी है? The highest peak of Malaysia is, Malaysia is कौन सी है? जल्दी कमेंट करके बताइए, आप कमेंट देखता हूं आपके। अभी मैंने बताया आपको मलेशिया की सबसे ऊंची चोटी, सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? जल्दी जल्दी एक बार क्लास को लाइक कर देंगे दोस्तों, जितने जिन लोगों ने नहीं किया अभी क्लास को, देखो बच्चे ज्यादा हैं क्लास में, लाइक कम है, एक बार लाइक करेंगे क्लास को फटाफट, सब्सक्राइब कर लेंगे नहीं किया है अभी तक तो जल्दी बताइए। वेरी गुड, माउंट किनाबालू, बहुत बढ़िया साक्षी जी, और भी लोगों ने सही आंसर दिया है यहां पर। तो हम बोल सकते हैं हमारे पास सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? माउंट किनाबालू, किनाबालू, ठीक है, माउंट किनाबालू, ठीक है। ऊंचाई 4101 मीटर्स अबव द सी लेवल, ठीक है। और ये कहां पड़ता है? सबाह प्रांत में है। कहां है? सबाह प्रोविंसेस में पड़ेगा ये, सबाहा प्रांत, ठीक है, माउंट किनाबालू। तो हमने देखा मलेशिया की सबसे ऊंची चोटी कहाँ है? सबाहा प्रांत के अंदर पड़ती है, माउंट किनाबालू है 4101 मीटर, ठीक है, इसकी ऊंचाई होती है यहाँ पर, बिल्कुल किनाबालू। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया राजमुरारी जी, नीरज जायसवाल जी, समायरा जी, बिल्कुल मोहम्मद कासिम जी, बिल्कुल पूनम कुमारी जी, बहुत बढ़िया, सबने आंसर दिया है इसका आंसर। जल्दी कॉपी करेंगे फटाफट, जल्दी कॉपी करेंगे इसको, जल्दी जल्दी कॉपी करेंगे, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया। हम्म, दिल जले बेटा, ऐसा लग रहा है सुबह सुबह बीवी से मार खा के आए हो घर से आज, या बीवी ने नाश्ता खाना नहीं दिया है, काहे इतने परेशान हो आज? चलिए बहुत बढ़िया, ऐसा देखिए यहाँ पर <clears throat> बिल्कुल कॉपी हो गया, आई थिंक इट्स कॉपीड, बिल्कुल। चलिए बहुत बढ़िया, आगे देखेंगे यहाँ देखिए अब मैंने आपको ये दिखा दिया। अब उसके बाद कंडीशन आती है वहां का क्लाइमेट कैसा है। दोस्तों एक बात बताइए, जब ये इक्वेटर के पास होगा, इक्वेटर के एक डिग्री नॉर्थ में होगा, उत्तर में होगा, तो उसका मतलब क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर गर्मी होगी। तो उसका क्लाइमेट देख लेते हैं, क्लाइमेट कैसा होता है वहां पर। और इक्वेटर के पास है तो पूरे साल बारिश भी होती है, मैंने बताया था आपको। यहाँ पर देखिए हम बात करेंगे यहाँ के क्लाइमेट की बात करता हूं, क्लाइमेट मतलब जलवायु, यहां कैसा क्लाइमेट मिलेगा हमारे पास मलेशिया के अंदर, यहां बिल्कुल। चलिए बहुत बढ़िया, आगे देखते हैं यहां पर, ठीक है, यहां आगे देखिए, यहां पर <clears throat> प्रोविंस, प्रोविंस मतलब होता है प्रांत, ठीक है। यहां पर देखिए दोस्तों, यहां हम बात करेंगे, हम क्लाइमेट की बात करते हैं, क्लाइमेट कैसा है, तो यहां पर क्लाइमेट मिलेगा आपको इक्वेटर के पास है, मैंने बताया था इसका लैटिट्यूड कितना है, वन डिग्री से seven degree north of equator, equator के उत्तर में, तो इक्वेटोरियल टाइप ऑफ क्लाइमेट मिलेगा यहां आपको, इक्वेटोरियल टाइप ऑफ क्लाइमेट। ये बताइए यहां पर गर्मी होगी सर्दी होगी, जल्दी बताइए यहां पर गर्मी होगी या सर्दी होगी यहां पर इस इलाके में? यहां पर हमारे पास इस इलाके में गर्मी होगी सर्दी होगी, कह सकते हैं भूमध्य रेखीय जलवायु, ठीक है, भूमध्य रेखीय जलवायु यहां मिलेगा यहां पर। अब दोस्तों यहां पर हम बात करेंगे टेम्परेचर की, यहां पर तापमान की बात करते हैं। यहां पर तापमान जब इक्वेटर के पास है, सूरज की रोशनी इक्वेटर पे पूरे साल सबसे ज्यादा इंसुलेशन मिलता है कहां, इक्वेटर पे, तो यहां का तापमान की बात करूंगा दोस्तों, तापमान टेम्परेचर यहां पर कैसे होता है टेम्परेचर, तो कह सकते हैं very high temperature, very high temperature, ठीक है, बहुत उच्च तापमान कह सकते हैं यहाँ पर। यहाँ का तापमान कैसा होता है, आ, मतलब कहते हैं उच्चतम या उच्च तापमान, ठीक है, यहाँ गर्मी होगी, समर्स होंगी, बिल्कुल सही बात है, इक्वेटर के पास है वन से सेवन डिग्री के बीच में, तो यहाँ गर्मियां होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, हम बात करेंगे टेम्परेचर बहुत ज्यादा है, पर समुद्र की उमस के कारण इसका टेम्परेचर थोड़ा थमा हुआ भी है। यहाँ हम बोल सकते हैं यहाँ का टेम्परेचर आपको मिल जाएगा 21 डिग्री से लेकर हमारे पास 32 डिग्री सेल्सियस तक नॉर्मल टेम्परेचर दिन का मिलता है। ठीक है, दिन पे मैक्सिमम टेम्परेचर, मिनिमम टेम्परेचर, ठीक है, दिन का तापमान 32 डिग्री सेल्सियस तक और रात का तापमान हमारे पास 21 डिग्री तक मिल जाता है तापमान यहाँ पर। मतलब रात में सर्दी नहीं मिलती यहाँ पर, क्योंकि समुद्र है चारों तरफ, समुद्र के इफेक्ट के द्वारा, ह्यूमिडिटी के द्वारा, उमस के द्वारा यहाँ गर्म मौसम रहता है। कहाँ? मलेशिया में। यहाँ तो तापमान लगभग इतना मिलता है, पर ये इक्वेटर के पास होने के कारण दोस्तों हम बात कर सकते हैं इसके अंदर कि यहाँ पर जो वर्षा होती है, रेनफॉल होती है, यहाँ पर जो भी रेनफॉल होती है दोस्तों, वर्षा की बात करेंगे, यहाँ पर जो भी बारिश होती है, वर्षा होती है, वो बारिश किस प्रकार होती है यहाँ पर दोस्तों कह सकते हैं थ्रू आउट द ईयर, पूरे साल बारिश होती है, थ्रू आउट द ईयर. मतलब मलेशिया में बारिश कब होती है हमारे पास पूरे साल कह सकते हैं संपूर्ण वर्ष वर्षा होती है, संपूर्ण वर्ष वर्षा होती है। इसीलिए हमारे पास दोस्तों यहाँ पर घने जंगल मिलते हैं, बोर्नियो के जंगल बहुत घने होते हैं, इंडोनेशिया के, मलेशिया में जो जंगल जहां मिलेंगे बहुत घने होंगे, क्योंकि जंगल को क्या चाहिए, सनलाइट और वाटर, वाटर बारिश पूरे साल मिल रही है और सनलाइट तो मिलती मिलती है यहाँ पर बिल्कुल। जल्दी क्लास को लाइक शेयर सब्सक्राइब करेंगे यहाँ पर। आ, कृष्णा जी कहते हैं इतनी गर्मी के बावजूद लोग गोरे कैसे होते हैं। मैंने बताया कृष्णा जी आपको एक बात बताई, आपने एक बहुत अच्छी बात नहीं समझी। इंडिया में गर्मी होती है भैया, साउथ में चले जाओ कन्याकुमारी, वहां तीन तरफ समुद्र है हमारे पास यहाँ पर, और पहाड़ भी तो पड़ते हैं नीचे, नीलगिरी की पहाड़ी, अन्नामलाई की पहाड़ी, कार्डमम हिल्स पड़ते हैं यहाँ पर, ठीक है। पर पहाड़ी इलाके में यहाँ कोई रहता नहीं है, बहुत कम आबादी है, ठीक है, पर समुद्र किनारे बहुत लोग रहते हैं, बहुत से जिले बसे हुए हैं। इसी प्रकार से मलेशिया के अंदर समुद्र किनारे जाओगे, लोगों का रंग फेड होगा, डार्क कलर होगा, पर उसका लगभग भाग पर्वतीय भाग है। मैंने आपको दिखाया मलेशिया का लगभग भाग पर्वतीय भाग है और पर्वत के पास तापमान कम रहेगा, पर्वत है इसलिए तापमान कम रहेगा, तो वहां के लोग गोरे होते हैं। इधर भी पर्वत, इधर पर्वत, बीच में लोग रहते हैं। जब दोनों तरफ पर्वत है मलेशिया में, बीच में लोग रहते हैं, लोग हुए नहीं हुए गोरे, समझ में आ गया गोरे कैसे हुए। अगर मान लेते हैं आपको कृष्णा जी, आपको मैंने कश्मीर भेज दिया, इस मौसम में कश्मीर भेज दिया तो कश्मीर में सर्दी होगी हमारे हमारे एरिया के तुलना में, कंपैरिजन में लोकलाइजेशन करूंगा तो वहां सर्दी होगी, तो आपका कुछ महीने के अंदर आपका रंग खुल जाएगा, आप थोड़े गोरे हो जाओगे। मैं ये नहीं कह रहा अंग्रेज बन के लौटोगे, अंग्रेज नहीं बनोगे, रहोगे भारतीय है, इसी रंग में रहोगे, पर आज जो आपका कलर है उससे थोड़ा सा कलर साफ हो जाएगा अगर ठंडे इलाके में जाके रहोगे, ठीक है, कश्मीर के अंदर। समझ में आ गया? इसलिए हमारे पास हम बोल सकते हैं क्या नाम है, कश्मीरी लोगों का रंग साफ होता है क्योंकि वहां पर क्या होता है, वहां पर पहाड़ी इलाका होता है पूरी तरह से। बिल्कुल, चलिए बहुत बढ़िया, <clears throat> कन्वेक्शनल रेनफॉल, बिल्कुल बिल्कुल बहुत बढ़िया, समझ में आ गया, ठीक है। तो पहाड़ी इलाका होगा, लोग गोरे होंगे, मैंने आंसर आपको पहले ही बता दिया। यहाँ पहाड़ है, बीच में लोग हैं, तो पहाड़ का इफेक्ट हमारे पास मिलेगा, तो क्या होगा दोस्तों, लोग गोरे होंगे, चमड़ी गोरी होगी उनकी यहाँ पर। बिल्कुल सही बात है, यहाँ पर मतलब आप अंग्रेज नहीं लो बन के लौटोगे, आप बनोगे भारतीय। आगे देखते हैं, I hope से इतनी बात क्लियर हो गई। चलिए बहुत बढ़िया, समझ में आ गया। तो यहाँ का टेम्परेचर अब कितना टाइम हो गया सर का टाइम, हाँ क्लास का टाइम हो चुका है। इसके आगे हम कल देखेंगे, ठीक है, इसके आगे हम कल इस टॉपिक को कंप्लीट कर देंगे। सैटरडे है, कल हम यहाँ से मलेशिया से बाहर निकल जाएंगे। यहाँ पर देखिए दोस्तों, अभी लास्ट है आपके पास, लास्ट टू डेज है हमारे पास, मतलब कब का, आज का और कल का दिन और है आपके पास यहां पर इसको अवेल करने का। Y375 code के साथ अगर इसको आप देखते हैं, परचेस करते हैं, तो सिर्फ दो दिन के अंदर आपको 1840 का ये बैच मिल जाएगा और उसके बाद इसकी फीस पांच हजार रुपये हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पर तो दोस्तों बीपीएससी का महापैक है, बहुत सारी फैसिलिटीज आपको मिलने वाली है इस बैच के अंदर यहाँ पर, और टारगेटेड बैच है, ठीक है, आप चाहे तो आ सकते हैं इस बैच के अंदर। चलिए देखते हैं दोस्तों, और आकी कुछ लोग यूपीपीसीएस के लिए हैं। यूपीपीसीएस का संकल्प बैच चल रहा है, संकल्प 3.0 अभी स्टार्ट रिसेंटली, कॉन्सेप्ट स्टार्ट नहीं हुई, मैपिंग चल रही है उसके अंदर खाली, ठीक है। यहाँ पर Y375 code के साथ अगर संकल्प बैच परचेज करते हैं तो आपको 78% का डिस्काउंट दिया जाएगा संकल्प बैच के अंदर, ठीक है, यहाँ पर। और दोस्तों संकल्प बैच यूपीपीसीएस के लिए डेडिकेटेड है पूरी तरह से। यहाँ पर उसके अंदर फॉर्म भरेंगे तो आपके पास एग्जामिनेशन अभी होने वाला है जून के अंदर पीसीएस का, यूपी का, ठीक है, उसमें आपको काफी हेल्प मिल जाएगी, आपको पता चलेगा कि कैसे हो रहा है, क्योंकि अब मैंने आपको शाम वाले बैच में ज्योग्राफी की जितने भी प्रीवियस ईयर पेपर्स थे मैंने सारे करा दिए यूपीपीसीएस के, ठीक है। अब मैं आपको एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस और मॉडल टेस्ट पेपर्स करा रहा हूं शाम को, बिल्कुल। चलिए बहुत बढ़िया, बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है दोस्तों। चलिए मिलते हैं अगली क्लास के अंदर, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत।